प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro tak, know your fate.
जिन लोगों का जन्मदिन चौदह August को है उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाले वर्ष में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। करियर की स्थिति में धीरे धीरे सुधार होना शुरू होगा और धन की स्थिति आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी। क्या करेंगे? साल के अंत में संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं, यानी ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा है। आप ऐसा करिए, पूरे साल भर भगवान गणेश की अगर पूजा करें, गणपति अथर्व शीर्ष इसका नित्य प्रातः पाठ करें, तो आपके व्यक्तिगत जीवन में जो मुश्किलें हैं वो भी ये उपाय करने से दूर हो जाए। बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं कि जब से मेरे बच्चे का जन्म हुआ पत्नी का स्वास्थ्य खराब रहता है, पिता की उन्नति नहीं हो पा रही है। क्या वास्तव में किसी बच्चे के जन्म से उसके माता पिता को नुकसान होता है? बच्चे की कुंडली से माता पिता को नुकसान नहीं हो सकता। बच्चे की कुंडली केवल ये बताती है कि माता पिता की स्थिति क्या है, उसमें बच्चे का कोई योगदान नहीं है। अब बच्चे का चंद्रमा खराब होगा तो वो ये बता देगा कि माता का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, तो उसमें बच्चे की कुंडली का प्रभाव नहीं है, आपके अपने कर्मों का प्रभाव ही अलग अलग कुंडलियों में दिखाई देता है। आप लंबे समय से एक ऑर्गेनाइजेशन में नौकरी कर रहे हैं, ईमानदार हैं, वफादार हैं, लेकिन फिर भी ऑफिस में लंबे समय से आपकी उन्नति नहीं हो पा रही है, आपकी उन्नति एक जगह पे रुक गई है। क्या करेंगे? रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल चढ़ाइए, सादा जल, प्लेन वाटर। उनके सामने एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करिए और एक बेल के पेड़ में से लकड़ी तोड़ ले आइए, छोटी सी लकड़ी, इसको लाल धागे में बांध करके अपने गले में रविवार को धारण कर लीजिएगा। अगर आप ऐसा उपाय करते हैं तो ऑफिस में उच्चाधिकारियों से दिक्कत नहीं होगी और ऑफिस में जो उन्नति नहीं हो पा रही है वो उन्नति आपकी जरूर हो जाएगी। अगर आपकी कुंडली में हृदय रोग होने की संभावना है या डॉक्टर आपको कहता है कि सतर्क हो जाइए, आपको कार्डियो की प्रॉब्लम हो सकती है, तो जो परहेज है, जो सावधानियां हैं, उसका पालन तो करेंगे ही, साथ ही साथ नित्य प्रातः रोज सवेरे सूर्याष्टक का अगर पाठ करते हैं तो इससे जीवन की मुश्किलें आसान हो जाएंगी।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।